बॉलिवूट सिर्व स्क्रीन प्रेजेंटिंग पाइरिट्स ओब दा केरिबियन इस कहानी की शुरुआत होती है 1720 में जहां पर समंदर में एक बहुत बड़े जहाज को दिखाया जाता है इस जहाज में एक लड़की होती है जिसका नाम होता है ऐलिजबेट वो समुदरी लुटेरों का गाना गा रही होती है तब ही वहाँ पर एक आदमी आता और वो एलिजबेट को ऐसा करने से मना करता है वो कहता है कि इस समुदरी लुटेरों का इलाका है तुम्हें उनका ही मनुज गाना नहीं गाना चाहिए इसके बाद यहाँ पर ल्यूटिनेंट जेम्स आते ही जो समुद्री लुटेरों से नफरत करते ही वो एलिजबेट को कहते है कि हर एक समुद्री लुटेरे की एक ही सजा है और वो है मौत दरसल जेम्स समुद्री लुटेरों से बहुत नफरत करता है अब यहाँ पर एलिजबेथ के डेड भी आ जाते हैं जो की गवर्णर है और वो जेमस को कहते है कि मेरी बेटी से ऐसे बातें मत करो मैंने चाता कि उसके दिल में किसी भी तरह का कोई डर बैठे जेमस और गवर्णर वहाँ से चले जाते हैं और एलिजबेट एक बार फिर से समंदर की और देखना शुरू कर देती है और तब ही उसे समंदर में एक लड़का दिखता है वो शुर मचा कर सब को बताती है कि समंदर में कोई है उस लड़के को जहास के उपर लाय जाता है तब ही सब देखते हैं कि सामने एक बहुत बड़ा जहास जल रहा होता है सब का ध्यान उस तरफ चला जाता है एलिजबेट उस लड़के के पास जाती है उलड़का होश में आता है एलिजबेट कहते हैं कि मेरा नाम एलिजबेट है वो लड़का कहता है कि मेरा नाम विल टरनर है और इसके बाद वो बेहोश हो जाता है Elisabeth देखती है कि उसके गले में एक लॉकिट है ये एक सोने का गोल सिक्का होता है जिसमें पाईरेट्स का यानि की लुटेरो का निशान होता है एलिजबेट समझ जाती है कि ये भी लुटेरों में से एक है इसलिए वो उसके गले का लॉकिट अपने पास रख लेती है क्योंकि वो जानती है कि अगर जेम्स को पता चल गया कि ये एक लुटेरा है तो वो इसे मार देगा दीरे दीरे वक्त बीटता और कई साल बीच जाते है एलिजबेट अब बड़ी हो चुकी है आज भी उसके पास वो लॉकिट है जो बच्पन में उसे विल के गले में मिला था उसने इस लॉकिट के बारे में कभी किसी को कुछ नहीं बताया अब यहाँ पर उसके पिता जो की गवर्नर है वो आ जाती है और वो से ड्रेस देते हैं वो कहते हैं कि ये एक नया फैशन है तुम इस ड्रेस को पहन लो हमें एक जर्शन में जाना है जो ल्यूटिनेंट जेम्स की तरक्की की खुशी में दिया जा रहा है मैं चाहता हूँ कि तुम उससे मिलो दरअसल उसके पिता चाहते हैं कि वो जेम्स से शादी कर ले अब विल को दिखाया जाता है जो गवर्नर के घर पर आता है दरअसल विल एक लुहार है गवर्नर ने उसे एक तलवार बनाने के लिका था वही तलवार लेके वो गवर्नर के घर पर आया होता है यहाँ पर एलिजबेट से उसकी मुलाकात होती है एलिजबेट विल को देख कर बहुत खुश होती है पर उसके डैड नहीं चाते कि वो विल से दोस्ती बढ़ाए इसलिए उसके डैड उसे लेकर जर्स निकले निकल पड़ते है वहीं दूसरी तरफ समंदर में हमें जैक स्पैरो को दिखाया जाता है जो पोर्ट रोयल की बंदरगाह पर अपनी कष्टी रोकता है वहाँ पर एक आदमी आता है और जैक स्पैरो को कहता है जैक स्पैरो कहता है कि मैं इस पानी के जहाज को चुराने के लिए आया हूँ सिपाई उसकी बात पर विश्वास नहीं करती वहीं किले के ओपर दिखाये जाता है कि एलिजबेट और लूटिनेंट जेम्स एक साथ है लिजबेट की ड्रेस इतनी टाइट होती है कि उसे सफुकेशन होना शुरू हो जाती है और वो भिहोश होकर किले की उची दिवार से समंदर में गिर जाती है एलिजाबेत के गले में विल का सोने का वो लॉकिट भी होता है जिस पर पाइरेट्स का यानि की समुद्री लुटेरों का निशान है और जब वो सोने का लॉकिट समंदर के सपर्श में आता है तो उससे एक अजीब सी वाइब्रेशन एक गूंज निकलती है जो दूर दूर तक फैल जाती है वहीं जैक स्पैरों ने एलिजबेट को पानी में गिरते वे देख लिया होता है वो से बचाने के लिए पानी में कूच जाता है और जब वो से पानी से बहार लाता है तो वो देखता है कि उसके गले में सोने का पाइरेट्स का लॉकिट है वो उससे पूसता है कि तुम्हारे कले में लॉकिट कहां से आया पर इससे पहले क्यों जवाब देती यहां पर जेम्स उसके सिपाई और एलिजबेत के पिता आ जाते हैं जेम्स के सिपाई जैक स्पैरो को बंदू की नोक पर ले लेती है पर इलिजबेत कहती कि इसने मेरी जान बचाए तुम्हें से छोड़ना होगा पर जेम्स उसके हाथ में पाइरेट्स का निशान देख लेता है वो कहता है कि तुम एक पाइरेट हू जेम्स पाइरेट्स से नफरत करता है इसलिए जैक को बंदी बना लेता है पर जेक बड़ी चालाकी से ऐलिजबेत को गन पॉइंट पर ले लेता है और यहां से भाग जाता है हाला कि सिपाय उसका पीछा भी करते है पर जेक बड़ी बहुत दुरी और चालाकी से यहां से निकल जाता है यहां से निकल कर वो एक लोहार की दुकान में जाता है जहां पर वो अपनी हतकड़िया काटने की कोशिश करता है यह लोहार की दुकान विल की होती है विल वहां पर आ जाता है विल और जैक स्पेरो के बीच में तलवार बाजी होती है जैक स्पेरो और विल दोनों ही बहुत शांदार तलवार बाज होते है पर तब ही यहाँ पर सैनी का जाते हैं और वो जैक स्पेरो को पकड़ कर जेल में डाल देते हैं वही रात को दिखाये जाता है कि समंदरी लुटेरों का सबसे बड़ा जहास जिसे ब्लैक पॉल कहा जाता है वो यहां तक पहुंच जाता है दरاصل अलिजामेट के पानी में गिरने के बाद उसके गले में पारेट्स के सोने के सिक्के से जो गून जो वाइबरेशन निकली थी उस वाइबरेशन और घून से ब्लैक पर्ल जहास के लुटेरों को पोर्ट रॉयल का पता चल गया होता है वो इस पूरी जगा पर हमला कर देते हैं साथ ही उस कमरे तक भी पहुँच जाते हैं जहां पर ऐलिजबेट छुपी होती है एक पारिट कहता है कि तुम्हारे पास हमारी एक अमानत है वो सोने का सिक्का, वो सोने का सिक्का हमें चाहिए वो इलिजबेट को ढूंड लेते हैं और इससे पहले कि वो इलिजबेट को मारते इलिजबेट कहती कि मैं तुम्हारे सरदार से बात करना चाहती हूँ ये पाइरेट्स का एक रूल है अगर कोई उनके सरदार से बातचीत करना चाहे तो इसकी इजाज़त उसे होती है इसलिए वो एलिजबेट को अपने साथ बंदी बना कर ले जाते हैं अगली सुबह विल को जब पता चलता है कि पाइरेट्स एलिजबेट को अपने साथ बंदी बना कर ले गए तो वो एलिजबेट के पिता और जेम्स के पास जाता है वोने कहता है कि हमें कुछ करना चाहिए पर विल की बात को नहीं सुना जाता क्यूंकि वो एक लोहार है तब ही हाँ पर एक सैनिक कहता है कि कल जेकस पेरो बलैक परल जहास के बारे में बत कर रहा था जो एलिजबेट को अगवा करके ले गए है विल ये सुनने के बाद जेकस पेरो के पास जाता है और वो कहता है कि हमें Elisabeth को बचाना है तुम मेरी मदद करो बदले में मैं न सिर्फ तुम्हें या से छुडाऊंगा बल्कि तुम्हें एक सुरक्षित जगा तक पहुंचा भी दूँगा यहाँ पर जैक स्पैरो को जब विल का पूरा नाम पता चलता है कि उसका नाम विल टर्नर है तो वो समझ जाता है कि विल और कोई नई भलकि बूट्स्ट्रेप टर्नर जो कि पाइरेट्स का एक सदस्य था उसी का बेटा है विल जैक को जेल से निकाल देता है और यह दोनों एक कष्टी के नीचे छुपकर एक बहुत बड़े जहास के उपर पहुँच जाते है जिसका नाम डॉंटलेस है जेम्स जब देखता है कि जैक और विल उनका जहास चुराने वाले हैं तो वो अपने सभी सैनिकों को उस जहास के उपर भेज देता है पर यह जैक स्पैरो के एक चाल होती है जब जेम्स के सभी सैनिक डॉंटलेस जहास पर आते है तो जैक और विल सामने एक दूसरे जहास पर चले जाते है जिसका नाम इंटरसेप्टर होता है यह बहुत तेस जहास है और यह दोनों की दोनों जेम्स की आँखों के आगे इस जहाज को लेकर यहां से निकल जाते हैं रास्ते में विल जैक स्पेरो से पूसता है कि मेरा नाम सुनने के बाद तुम मेरी मदद करने के ले तयार क्यों हो गए यहां पर जैक स्पेरो उसे उसकी जिन्दगी की सच्चाई बता देता है वो कहता है कि तुम किसी लुहार के बेटे नहीं हो बल्कि एक समुद्री लुटेरे के बेटे हो तुमारे पिता का नाम था बूट स्ट्रैप टर्नर इसके बाद ही दोनों एक टापू पर पहुंसते हैं जहां पर जैक स्पेरो अपने पुराने साथियों से मिलता है और वो ने कहता है कि तुम्हें मेरा साथ देना होगा हम ब्लैक परल जहाज तक पहुझेंगे जहां पर उस जहाज के कैप्टेन बार्बोसा से हम एक सौदा करेंगे और उस सौदे के बदले हम उस जहाज को हत्या लेंगे उसका साथ ही कहता है कि बार्बोसा कभी भी हमें ब्लैक परल नहीं देगा जैक स्पेरो कहता है कि जरूर देगा उसे बूर्स्ट्रेप टरनर के बेटे विल टरनर की जरुरत है हम विल्टरनर के बदले उससे ब्लैक पर्ल जहाज ले लेंगे वहीं ब्लैक पर्ल जहाज में ऐलिजबेट को बार्बोसा के सामने दिखाये जाता है जो कि शिप का कैप्टन है ऐलिजबेट कहती कि मैंने तुम्हें तुम्हारा सोनी का सिक्का दे दिया ने ऐसा नहीं किया। इसलिए उपर वाले ने इन सोने के सिक्कों पर एक श्राप लगा दिया। अगर कोई भी इनसान उस बखसे से सोने का एक भी सिक्का निकालता तो उसे इस दुन्या के अन तक सजा दी जाएगी। पर हमें इस कहानी पर विश्वास नहीं था। हमें उस आठ सो बैसी सिक्कों के बखसे को और उसके आस पास के सभी खजाने को लूट लिया। हमने उस खजाने से बहुत आयाशी की लेकिन जिन्दगी के दुनिया के सभी एश और आराम ने भी हमारी भूग को खत्म नहीं किया। हम सब के सब श्रापी थें। और अगर हमें श्र आप से मुक्त हो जाएंगी। एलिजबेट यहां पर मौका देखकर बार्बोसा को चाकू मार कर बाहर भाग जाती है। लेकिन जब बाहर जाती है तो पूरी तरह से हैरान हो जाती है। क्योंकि वहां पर एक भी इनसान नहीं होता। सब के सब कंकाल होते हैं। तब ही बार अपसास नहीं होता और अब मैं श्राब से किसी भी तरह से मुक्त होकर हमेशा के लिए मुक्ती चाहता हूं। और इसके बाद बार्बोसा भी चाननी रात में आता है और वो भी अपने साथियों की तरह कंकाल बन जाता है। वहीं दूसरी तरफ जैक स्पेरो विल और उसके साथियों को दिखाते हैं जो अपने जहाज से ब्लैक परल की तरफ आ रहे होते हैं। यहाँ पर विल को जैक स्पेरो को एक साथी बताता है। जैक स्पेरो पहले ब्लैक परल का कैप्टन था पर उसके साथियों ने उसे धोका दिया और उसे एक टापू पर मरने के छोड़ दिया पर जैक स्पेरो किसी तरह से बच गया और अब वो अपने साथी बार्बोसा से बदला लेना चाहता है जो ब्लैक पल जहास का कैप्टन है वहीं बार्बोसा को दिखाया जाता है जो उस गुफा तक पहुँच जाता है जहां पर वो बकसा है जिसके अंदर 881 सिक्के हैं बार्बोसा कहता है कि हमने सारे सिक्के लोटा दिये जितने भी हमने खर्च किये थे और अब हमें श्राब से मुक्त होने के लिए आखरी सिक्का लोटाना है यहां पर जैक स्पेरो और विल भी पहुँच जाते हैं और इसके बाद बार्बोसा ऐलिजबेट का हाथ काट कर उसका खून लगा कर उस सिक्के को बकसे के अंदर डालता है लेकिन इससे कुछ भी नहीं बदलता वो श्राब से मुक्त नहीं होते ही बार्बोसा समझ जाता है कि एलिजबेट बूट स्ट्रैप टरनर की बेटी नहीं है इसलिए उसे थपड मारता है जिससे उनीचे गिर ज आती है यहां पर बार्बोसा और उसके लोगों के बीच में आर्ग्यूमेंट्स होना शुरू हो जाती है तब ही पानी के अंदर से विल निकलता है और बड़ी चलाकी से ऐलिजबेट को और उस आखरी सिक्के को लेकर यहां से निकल जाता है पर बार्बोसा के लोग जैक्स जैक्स पेरो बार्बोसा के पास जाता है और उसे कहता है कि मैं ब्लैक परल का कैप्टन था तुमने मुझे दोगा दिया और खजाना ढूनने से पहले तुम मुझे एक टापू पर छोड़ाए जिस वज़े से मैं श्राप से बच गया लेकिन मैं जानता हूं कि तुमें कि क जैक्स पेरो कहता है कि अगर तुम चाहो तो प्यार से मैं उसादमी को तुम तक ला सकता हूं बार्बोसा कहता है कि इसे बंदी बना लो और अब वो इंटरसेप्टर जहास की तरफ तेजी से बढ़ना शुरू कर देते हैं वहीं इंटरसेप्टर जहास पर दिखाया जाता की ऐलिजाबेट और विल जो कि अब जानता है कि बार्बोसा को उसके खून की जरूरत है उसके पिता एक पाइरेट थे वो दोनों अपने जहास को ब्लैक परल से बचाने की कोशिश करते हैं पर पूरी कोशिश के बाद भी नाकामयाब रहते हैं बार्बोसा इन सब को पूल गए यह वही आईलेंड है जहां पिछली बार हमने तुमें चोड़ा था पर इस बार तुम बच कर नहीं निकल पाओगी और वो जैक स्पैरो को भी पानी में फेक देता है अब जैक और एलिजाबेट एक बार फिर से उसी टापू में फस जाते हैं यहां पर जैक की पिछारू भी होती है जिसे ऐलिजाबेट अगले दिन जला देती है आँप की लपटो को देखकर इस तरफ एक दूसरा जहाँ आता है और इस जहाँ में जैक स्पैरो और एलिजाबेट को इस टापू से निकल कर जहास पर ले आते हैं जहास पर Elisabeth James का कहती है कि हमें Black Pearl जहास का पीछा करना चाहिए वहाँ पर Will है पर James नहीं जाना चाहता पर जब Elisabeth कहती है कि अगर तुम ऐसा करोंगे तो मैं तुमसे शादी करूंगी तो James उसकी बात मान जाता है और अब उसका विशाल जहास ब्लैक परल का पीछा करना शुरू कर देता है ये बहुत जल्दोस जगा तक पहुंच जाते हैं जहां पर ब्लैक परल जहास होता है सब के सब समुधरी लुटेरे गुफाओं के अंदर होते हैं पर खजाना है जहां पर उन्हें आखरी सिक्का डालना है जैक स्पेरो जेम्स को कहता है कि मैं गुफाओं के अंदर जाता हूं वहां में बारवोसा को कहूंगा कि तुम अपने आद्मियों को कश्टियों से बाहर बेजो और जब पाइरेट्स भार आएंगे तो तुम उन्हे गुलियों से भून देना जैक स्पेरो गुफा के अंदर जाता है जहां पर ओ देखता है कि जेम्स विल की करदन काटने वाला होता है ताकि वो श्राप से मुक्त हो सके पर जैक स्पेरो से ऐसा करने से मना करता है वो कहता है कि अगर तुम श्राप से मुक्त हो गए तो भी कबजा करना चाहिए इसके बाग तुम्हारे कबजे में दो दो जहाज होंगे तुम मुझे बलैक परल का कैप्टन मना देना मैं तुम्हारे अंडर हमेशा काम करूंगा और जितने भी जहाजों को मैं लूटूंगा उसका 10% तुम्हे दूंगा बातों ये बातों में यहां पर जैक स्पेरो उसके खजाने से एक सिक्का चुरा लेता है यानि कि अगर उसने आखरी सिक्का डाल भी दिया तो भी उस श्राब से मुक्त नहीं होंगी बार्बोसा को जैक की बात सही लगती है और वो अपने सभी पाइरिट्स को बाहर भेज देता है जो चांदिनी रात में अपने असली रूप में आ जाते हैं यानि कि सब के सब वो कंकाल होते हैं और वो डांटलेस जहाज के सैनिकों पर हावी होना शुरू हो जाते ही वह इंग गुफाओं के अंदर दिखाये जाता है कि जैक स्पेरो और विल बार्बोसा से लड़ना शुरू कर देते ही पर बार्बोसा एक इनसान नहीं है उसे मारा नहीं जा सकता बार्बोसा और जैक की लड़ाई में बार्बोसा अपनी तलवार जैक के शरीर के आरपार कर देता है और तब ही जैक चांद की रोशनी में जाता है और वो भी एक कंकाल होता है क्योंकि उसने भी उस श्रापित खजाने से एक सिक्का चुराया यानि कि अब वो भी श्रापित है, वो भी इनिमी से एक है, जैक के पास जो सिक्का होता है, वो उस पर अपना खून लगा कर उस सिक्के को विल की तरफ उचालता है, विल उस सिक्के को पकड लेता है, तब ही यहाँ पर एलिजबेत आती है, बार्बोसा अपनी गन एलिजबे बार्बोसा को मारना चाहता था बार्बोसा कहता है कि तुमने इस गोली को वेस्ट कर दिया विल टरनर कहता है कि नहीं और वो दोनों सिक्कों को उस श्रापित खजाने के बॉक्स में डाल देता है जिससे सब के सब श्राप से मुक्त हो जाते हैं और बार्बोसा जिसकी छाती पर गोरी लगी होती है वो अपना दम तोड़ देता है वहीं डॉंटलेस जहाज पर जितने भी पाइरेट्स होते हैं अब वो आम इनसान बन चुके हैं इसलिए वो अपनी हार मान लेते हैं इसके बाद दिखाये जाता है कि पोर्ट रोयल में जैक स्पैरो को फांसी दी जा रही होती है विल्कुए बिल्कुल अच्छा नहीं लगता वो उस जगा जाता है जहां पर एलिजबेट उसके पिता और जेम्स होते हैं वो एलिजबेट को कहता है कि मैंने तुमसे कभी नहीं का लेकिन मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूं और ये कहने के बाद वो उस जगा जाता है जहां पर जैक स्पैरो को फांसी से लटकाए जा रहा होता है वो से वहां से बचा लेता है इससे पहले कि ये दोनों यहां से निकलते जेम्स के सिपाई इन दोनों को चारो तरफ से गेल लेते हैं एलिजबेट और उसके पिता भी यहां पर आते हैं एलिजबेट विल से कहती कि मैं भी तुमसे बहुत प्यार करती हूं जैक स्पैरो यहां पर अपने एक साथी का तोता देख लेता है वो समझ जाता है कि उसके साथी आसपास ही है इसलिए उक ले की उची दिवार से पानी में कूच जाता है और तब ही ब्लैक परल जाहाज जो कि उसके साथी के पास है वो समंदर में जैक स्पैरो की तरफ आता हुआ दिखाई देता है जो उसे बचाने के लिए है वोई के ले के उपर हमें जेम्स को दिखाया जाता है जो विल को माफ कर देता है साथी ऐलिजबेट के पिता भी विल और ऐलिजबेट की शादी के लिए मान जाते है और अंत में हमें जैक स्पैरो को दिखाया जाता है जो ब्लैक परल जहाज में है उसके साथ ही उसे ब्लैक पॉल जहास का कैप्टन बना देते हैं और इसी के साथ ये फिल्म यहीं पर खत्म हो जाती है ये फिल्म ये 2003 में रिलीज हुई थी IMDb पर इसकी रेटिंग है 7.7 इस फिल्म का बज़ट था 140 मिलियन डॉलर्स और बॉक्स ओफिस पर इसने कमाई की थी 654.3 मिलियन डॉलर्स की उमीद करते हैं कि ये कहानी आपको पसंद आई होगी